में ता अगर यह उते तीज स्वेर शाम तेल दा। तो भी उन्हें उनु खर आक मिलदी रहोगी। और फिर उदे चुपाया गया प्याज दा तेल फिर पीली सरों ते काली सरों उदे विच तिनने तरह दा मिश्रन देता गया है जिनना मर्जी सर्च दारदों दा टीकूगा अखा थकावट महसूस कर दिया है टेक जाने गया शरीर पूरा थक्या होया लेजी रसा है बुडिय विच तेल जरूर लगांदे सी सारे नूँ सलावी देंदे सी पर आजकल असी आपने आपनों बहुत मोडरन कैन लाग गया ते इसी करके असी तू नीदे विच तेल भी नहीं लगांदे आज ती वीडियो विच मैं तानू कई तरह दी जानकारी सांजी करागी कि आखिर त केड़े परसरनों केड़ा ओयल अपनी तुनिविच लगाना चाहिए और नाली इस वीडियो विच जिकरो भी करांगे किसनों लगाना चाहिए और किसनों नहीं लगाना चाहिए जी हाँ चाहे कि किसी चीजा फायदा भी हो रहा हुंदे है पर फिर भी कुछ हेल्थ पूरी बोडी दी एनरजी दा सेंटर पॉइंट हुंदी है साड़े तुनी पूरी बोडी नू इस दिनाल जुड़ी हुंदी है साड़े जिनने भी नर्व सिस्टम असी कह सागदे हुं किते ना किते साड़ी तुनी दे आले दुआले ही है और इसी नू लेके अरवेद दे विच भी क्या गया हुंदा है कि बोडी दी जड़ी डैजेस्टिव फायर है यानि अगनी जिसनू कहां जानदा है उसनू बैलंस रख्या जा सकते है अगर असी तुनी दे विच तेल रेगुलर लगांदे है इसनाल जिननानू पेट गैस, आसिडिटी, ब्लोटिंग दी प्रॉब्लम हुंदी है उस तो भी उननानू छुटकार है जरूर मिल सकते है जिननानू अक्सर स्ट्रेस बहुत जादा रहनदा है प्रॉब्लम है कबराट रहनदी है जिनननू नीद जो है सही टांगनाल नहीं आंदी उना दे लई वी तो निदे विच तेल लगाना बहुत ही वदिया एक नुस्खा रह सागदा है और मोनल बैलन्स दे लई वी बहुत ही जादा जरूरी है तो निदे विच तेल लगाना स्पेशली जदो फीमेल जी गाल कार दे है जदो उना दे पीरिड्स पेन है अगर किसे नूँ भी पीरिड्स दे दुरान पेन जादा महसूस हुंदा है बोडी विच तेल लगाना बहुत ही आराम ज़रूर मिलदा है कि ते भी हड़िया दे विच दर्द हुंदा है पेट व बहुत अच्छा हुंदा है साड़ी स्किन हेल्धी बनी रहन दी और स्पेशली देखिए जिना दी स्किन ड्राइ हुंदी है और जिना दे लिपस बहुत जादा द्राइ द्राइ नहीं पहाँगे तो आनू जह हा कुछ करन दी लोड ही नी पाइगी नैच्रली तो आड़े लिप्स यां तो अड़ी ड्रॉइ स्किन जो है बहुत वधिया हो जाएगी तो अगों में तो आनू वीडियो वीचे जरूर दसांगी के वात, पित तते कफ दे हिसाब नेनाल किस परसन नू केडा तेल अपनी तुनिविच लगाना चाहिदा है और किना नू तुनिविच तेल बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिदा है पर ए गल्ला दसांग तो पहला तो अड़ेनाल जानकारी सांजी करणगे इसे दे उपर तुनिविच तेल लगाऊं दे फायदया नू लेके और खास ओल्ल्स नू लेके पूरी जानकारी तो अड़ेनाल सांजी करणगे वैदवान अरवैदे अमडी सुभाश गोईल जी और जरूरे गल्ला में तुसी ते अड़ेनाल सुने हो त्या अपनी जिन्दगी विच जरूर अपनायो कि जदो आसी रातनों चेंज करने जानने हां जा सवेरे ऐसी बातरूम जानने हां तर तुसी देख्यों तुन नीदे विच ना एक फूस जा फसे हों था आँ असी उन्गली न ल कड़िगे चार देया तो क्यों फासदा कितों ओधा इमें तुसी देख्या कि खूही देख् पानी जो गुबी जी बनी हो दिया है इसी तरह सदी तो नीजडिया ए शक कर दिया ए खिच दिया है अब देबल अट्रेक्ट इन्हें खाना कुछ नो चाहिदा तित तु नीदे बिच फिर हो किया तो डेले कपड़े पाया बनायन पाया अंडर गार्मेंट्स पाया वो कर दिया तो नू पता भी जदो उत्थे कठा कर लिया उने तैट मिंज अंदर भी कुछ ना कुछ जानदा होगा फिर कहने खुश्की होगी गैस बनगी हो गया वह हो गया तो अगर इसी उते तेल लामांगे रोज स्वेरे शाम तेल ना उनू गिला रखांगे तर रखांग तो अदी तु निए उदे विचे तेल ला एक दो नबी और साड़े वैद जी ने उदेलिए स्पेशल क्यों बनाया तेल नाया नबी टच ओईल विचे पाया गया नंबर एक वोडे विचे पाया गया कि उनुट कर गान्जशन लसंद तेल और फिर पाया अगया प्याज द सब्सक्राइब करते हैं और तुसी देखोंगे तुरां तो दा फैदा जिनना मर्जी सर्च दार्दूंदा टीकूगा अखा थकावट महसूस कर दिया तेक जाने गया शरीर पूरा थक्या होए लेजी रसा बुडिया है मेर्चां पाई जंदियाने बार बार के नजर लागी चलो जी तुसी सुन लेया समझ लेया के किनना महत्तो पूरण है अपनी तुनी देविच तेल लगाना सो ये यादता तुसी आप भी अपनाओ अगों अपने बच्यानों भी यादता जरूर दो ताक्यों हेल्दी रह सेकंड देखन नू सुना नू बड़ी आम जिगाल ला चाहिए अपनी तुनी देविच बड़ाम दा तेल या तिल दा तेल लगाना चाहिए इनना दी स्किन बहुत ड्राई हों दी है नॉमली में तो अंदास नहीं है वात प्रविर्ती वाले कौन हों देने स्किन काफी ड्राई रहन दी है एंजाइटी है कब्राट वड़ी अब तुनी देविच लगाने में तो पित परविर्ती तो पित परविर्ती वाले नीचर समझ लएए उँ थोड़ा गुसे वीच रहन देने गरम मिजाद दा बहुत रहेगा इनना दे पिमपल्स दी प्रविर्म थोड़ी बहुत जरूर रहन दी है यहाँ आपक कई यह मू देने और एसिडेटी दी भी प्रॉब्म इना नू काफी रहन दी है तो इना नू आपनी तू निदेवीच नार्गल तेल लगाना चाहिए या फिर देसी के जो है लगाना चाहिए तो इस देनाल इना नू काफी राम जरूर न मिलेगा और जड़ा इना था थोड़ा गरम बहुत जादा गुसा भी नहीं आएगा नेक्स्ट गल कार्दियां जी जिना दी कफ प्रविर्ती है कफ प्रविर्ती वाले नू अपनी तू निदेवीच अगर तेल तुसी लगाना है ता तुसी सूरज मुखी दा तेल या सरसो दा तेल यानिके संफ्लार ओल या मस्टर ओ सुस्ती बड़ी ही यह वाले परसंस वीच रहंदी है डाइजेशन वी जो है टला मठा रहंदा है बहुत बहुत स्लो डाइजेशन रहंदा है मोटापा इनना दे शरीर ते जादा देखननों मिल साध है आल सी किसम दी नेचर हुन दी है मोटापा कारके तो आपा उसनू पत तुसी ए तेल गरम करके लगाना है, बड़ कदी भी डारेक्ट तेल नुँ गरम नहीं करना चाहिएदा, कि तुसी कॉली विच तेल पाया, गैस दे ओपर रखे और गरम कर ले नहीं, जी हाँ नहीं करना है, तुसी पहले एक पांडे दे विच पाणी पारलो, पैन दे विच चंगी तरह उस नू गरम करो एक कटोरी देविच तुसी तेल लाके गरम पानी देविच ही कटोरी नू गोल-गोल कुमालो फड़के रखो यह किसी स्टैंड लगा लो किसी भी तरिके नाल ओ गरम पानी देविच तुसी तेल नू गरम करना है लगान देले उस बाद तुसी ये तेल जड़ा है अपनी तुनीदे वीच लगा साग देओ चाहिए कॉटन देनाल चंगा है वैसे अगर तुसी फिंगर देनाल ही लगा लोगे उस तो बाद तुसी अपनी तुनीदे वीच clockwise moment देवी चोथे हलका हलका में मसाज करनी है तुनीदे हलका अंदर और फिर उस बाद तुनीदे बाहर वाले एरिये वीच भी clockwise तुसी इस तरीके नाल हलकी हलकी मसाज करनी है ताके जड़ा ओयल तुसी पाया और चंगी तरा नाल रस जाए अंदर तक और फिर तुसी जड़ी मसाज या कंटीनू 5-10 मिनट तक कर साग दियो कंटीनू और उस तो बाद तुसी रेस्ट लेना है 15-15 मिनट तक तुसी इसे तरीके नाल ओयल रहन देना है रेस्ट करना है और तुसी थोड़े 10-15 मिनट बाद एखोगे कि जिनना तुसी ऑल पाया ची किनना तेल अंदर जा है तो अडे और तो तुसी अंदाजा लगा साग दियो कि बाड़ी वीच किनी जादा रिक्वार्मेंट सी तुनीदे वीच तेल लगान देले किनी तो अडे बाड़ी वीच खुश्की उस देनाल हो रही सी ते फिर उस बात तुसी किसी भी नॉमल साफ कपड़े देनाल उन पाओगे बहुत एजी रहेगा सोन वेले कार लोगे उस बात उसी कोई कारपाण वाली टी शिर्ट या शर्ट जो भी पाईए तो थोड़ा अगर तेल लग भी जाएगा उससे तो खराब नहीं होएगा और इस सिर्फ इक वार ही करना है दिन दे वीच एक इन एनी के स्वेर पाओगे बिल्कुल भी नहीं अपनाना चाहिदा तो इत्थे गाला दिये जिनानों पेट नू लेके कोई हल्थ इशू चाल रहे ने जिमेंके किसे नू अलसर दी प्रॉब्लम है हरनिया दी प्रॉब्लम है अपेंडिक्स दी प्रॉब्लम है या फिर इंटेंस आयं दे वि इकदम किसी गालनों लेके एकदम ही पेन होया है कोई अमर्जंसी सिच्वेशन जिसनों अपना कह देए उस सिच्वेशन वीच भी नहीं सोचना चाहिए कि तू निविच तेल लगा कि आसी इज़ा हिलाज कर लेए सो यह जड़े तूनिविच तेल लगान वाला प्रोसेस होंदा है यह लॉंग टर्म होंदा है स्लो प्रोसेस होंदा है इस दिनाल एकदम किसी चीज़े भी चानो राम नहीं मिलेगा यह ओवराल बॉड़ी हेल्थ लिए सी मांसा आदे है ठीक है अगर असी रेगुलर तून नहीं अणाना है तूनिदी तेल नहीं लगाना है यहां फेर तुसी आरवेदिक डॉक्टर दी सला देनाल, नेट्रोपै्थी डॉक्त करना वी जड्यों और अगर हुं तक ही तुसी बढे ÇokTheer नहीं आट न sorcer , चंघ ज़रूर लगी होएगी एकन्ड मेरे यूटीब चैनल हेल्थ अद्वाइस विधर जोतकौर नो सब्सक्राइब नहीं किता है ता फटाफट सब्सक्राइब वी कार लो मिलांगे जल्दी ही से एतना जोडी होर खास जानकारी देनाल फिलहाल लिद्योजी इजाज़त तन्वार